लीजिए सुनिए Munshi Premchand के लिखे कथा संग्रह, मानसरोवर चार की कहानी, Prem Ka Uday. मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। भौंदू पसीने में तर, लकड़ी का एक गट्ठा सिर पर लिए आया और उसे ज़मीन पर पटक कर बंटी के सामने खड़ा हो गया। मानो पूछ रहा हो, क्या अभी तेरा मिजाज ठीक नहीं हुआ? संध्या हो गई थी, फिर भी लू चलती थी और आकाश पर गर्द छाई हुई थी। प्रकृति रक्त शून्य देह की भांति शिथिल हो रही थी। भोंदू प्रातःकाल घर से निकला था, दोपहरी उसने एक पेड़ की छाह में काटी थी। समझा था इस तपस्या से देवी जी का मुँह सीधा हो जाएगा। लेकिन आकर देखा तो वो अब भी कोप भवन में थी। भोंदू ने बातचीत छेड़ने के इरादे से कहा, लो एक लोटा पानी दे दे, बड़ी प्यास लगी है। मर गया सारे दिन। बाज़ार में जाऊँगा तो तीन आने से बेसी न मिलेंगे। दो चार सांडे मिल जाते तो मेहनत सफल हो जाती। बंटी ने सिरकी के अंदर बैठे बैठे कहा, धर्म भी लूटोगे और पैसे भी, मुँह धो रखो। भोंदू ने भवें से कोड़कर कहा, क्या धर्म धर्म करती है? धर्म करना हँसी खेल नहीं है। धर्म वो करता है जिसे भगवान ने माना हो। हम क्या खाकर धर्म करेंगे? भरपेट चबेना तो मिलता नहीं, धर्म करेंगे। बंटी ने अपना वार ओछा पड़ते देखकर चोट पर चोट की। संसार में कुछ ऐसे महात्मा भी हैं जो अपना पेट चाहे ना भर सके, पर पड़ोसियों को न्योता देते फिरते हैं, नहीं सारे दिन बन बन लकड़ी न तोड़ते फिरते। ऐसे धर्मात्मा लोगों को मेहरिया रखने की क्यों सोचती है? यही मेरी समझ में नहीं आता। धर्म की गाड़ी के अकेले नहीं खींचते बनती। भोंदू इस चोट से तिल मिला गया। उसकी जिरहदार नसें तन गईं, माथे पर बल पड़ गई। इस अबला का मुँह वो एक डपट में बंद कर सकता था, पर डांट डपट उसने न सीखी थी। जिसके पराक्रम की सारे कंजड़ों में धूम थी, जो अकेला सौ पचास जवानों का नशा उतार सकता था, इस अबला के सामने चूं तक न कर सका। दबी जबान से बोला, मेहरिया धर्म बेचने के लिए नहीं लाई जाती, धर्म पालने के लिए लाई जाती है। ये कंजड़ दंपत्ति आज तीन दिन से और कई कंजड़ परिवारों के साथ इस बाग में उतरा हुआ था। सारे बाग में सिरकियाँ ही सिरकियाँ दिखाई देती थी। उसी तीन हाथ चौड़ी और चार हाथ लंबी सिरकी के अंदर एक एक पूरा परिवार जीवन के समस्त व्यापारों के साथ कल्पवास सा कर रहा था। एक किनारे चक्की थी, एक किनारे रसोई का स्थान, एक किनारे दो एक अनाज के मटके। द्वार पर एक छोटी सी खटोली बालकों के लिए पड़ी थी। हर एक परिवार के साथ दो दो भैंसे या गधे थे। जब डेरा कूच होता था तो सारी गृहस्थी इन जानवरों पर लाद दी जाती थी। यही इन कंजड़ों का जीवन था। सारी बस्ती एक साथ चलती थी। आपस ही में शादी ब्याह, लेन देन, झगड़े टंटे होते रहते थे।
इस दुनिया के बाहर वाला अखिल संसार उनके लिए केवल शिकार का मैदान था। उनके किसी इलाके में पहुँचते ही वहाँ की पुलिस तुरंत आकर उन्हें अपनी निगरानी में ले लेती थी। पड़ाव के चारों तरफ़ चौकीदार का पहरा हो जाता था। स्त्री या पुरुष किसी गाँव में जाते तो दो चार चौकीदार उनके साथ हो लेते थे। रात को भी उनकी हाजिरी ली जाती थी। फिर भी आसपास के गाँवों में आतंक छाया हुआ था, क्योंकि कंजड़ लोग बहुधा घरों में घुसकर जो चीज़ चाहते उठा लेते और उनके हाथ में जाकर कोई चीज़ लौट न सकती थी। रात में ये लोग अक्सर चोरी करने निकल जाते थे। चौकीदारों को उनसे मिले रहने में ही अपनी कुशल दिखती थी। कुछ हाथ भी लगता था और जान भी बची रहती थी। सख्ती करने में प्राणों का भय था। कुछ मिलने का तो ज़िक्र ही क्या, क्योंकि कंजड़ लोग एक सीमा के बाहर किसी का दबाव न मानते थे। बस्ती में अकेला भौंदू अपनी मेहनत की कमाई खाता था, मगर इसलिए नहीं कि वो पुलिस वालों की खुशामद न कर सकता था। उसकी स्वतंत्र आत्मा अपने बाहुबल से प्राप्त किसी वस्तु में हिस्सा देना स्वीकार न करती थी, इसलिए वो ये नौबत आने ही न देता था। बंटी को पति की ये आचार निष्ठा एक आँख न भाती थी। उसकी और बहनें नई नई साड़ियाँ और नए नए आभूषण पहनती तो बंटी उन्हें देख देख कर पति की अकर्मण्यता पर कुढ़ती थी। इस विषय पर दोनों में कितने ही संग्राम हो चुके थे, लेकिन भौंदू अपना परलोक बिगाड़ने पर राज़ी न होता था। आज भी प्रातःकाल यही समस्या आ खड़ी हुई थी और भौंदू लकड़ी काटने जंगलों में निकल गया था। सांडे मिल जाते तो आँसू पुछते, पर आज सांडे भी न मिले। बंटी ने कहा, जिनसे कुछ नहीं हो सकता वही धर्मात्मा बन जाते हैं। राण अपने माड़ में ही खुश है। भौंदू ने पूछा, तुम्हें निखट्टू हूँ? बंटी ने इस प्रश्न का सीधा साधा उत्तर न देकर कहा, मैं क्या जानूं तुम क्या हो? मैं तो यही जानती हूँ कि यहाँ धेले धेले की चीज़ के लिए तरसना पड़ता है। यहीं सबको पहनते ओढ़ते हँसते खेलते देखती हूँ। क्या मुझे पहनने ओढ़ने हंसने खेलने की साध नहीं है? तुम्हारे पल्ले पड़कर जिंदगानी नष्ट हो गई। भौंदू ने एक क्षण विचार मग्न रहकर कहा, जानती है पकड़ जाऊँगा तो तीन साल से कम की सजा न होगी? बंटी विचलित न हुई, बोली, जब और लोग नहीं पकड़ जाते तो तुम ही क्यों पकड़ जाओगे? और लोग पुलिस को मिला लेते हैं, थानेदार के पाँव सहलाते हैं, चौकीदार की खुशामद करते हैं। तू चाहती है मैं भी औरों की तरह सबकी चिरौरी करता फिरूं? बंटी ने अपनी हठ न छोड़ी। मैं तुम्हारे साथ सती होने नहीं आई, फिर तुम्हारे छुरे गड़ासे को कोई कहाँ तक डरे? जानवर को भी जब घास भूसा नहीं मिलता तो पघा तोड़ाकर किसी के खेत में बैठ जाता है। मैं तो आदमी हूँ। भौंदू ने इसका कुछ जवाब न दिया। उसकी स्त्री कोई दूसरा घर कर ले, ये कल्पना उसके लिए अपमान से भरी थी।
आज बंटी ने पहली बार ये धमकी दी। अब तक भोंदू इस तरफ़ से निश्चिंत था। अब ये नई संभावना उसके सम्मुख उपस्थित हुई। उस दुर्दिन को वो अपना काबू चलते अपने पास न आने देगा। आज भोंदू की दृष्टि में वो इज़्ज़त नहीं रही, वो भरोसा नहीं रहा। मज़बूत दीवार को टिकौने की ज़रूरत नहीं। जब दीवार हिलने लगती है, तब हमें उसको संभालने की चिंता होती है। आज भोंदू को अपनी दीवार हिलती हुई मालूम होती थी। आज तक बंटी अपनी थी। वो जितना अपनी ओर से निश्चिंत था, उतना ही उसकी ओर से भी था। वो जिस तरह खुद रहता था, उसी तरह उसको रखता था। जो खुद खाता था, वही उसको खिलाता था। उसके लिए कोई विशेष फ़िक्र न थी। पर आज उसे मालूम हुआ कि वो अपनी नहीं है। अब उसका विशेष रूप से सत्कार करना होगा। विशेष रूप से दिलजोई करनी होगी। सूर्यास्त हो रहा था। उसने देखा उसका गधा चढ़कर चुपचाप सिर झुकाए चला आ रहा है। भोंदू ने कभी उसकी खाने पीने की चिंता न की थी, क्योंकि गधा कभी किसी और को अपना स्वामी बनाने की धमकी न दे सकता था। भोंदू ने बाहर आकर आज गधे को पुचकारा। उसकी पीठ सहलाई और तुरंत उसे पानी पिलाने के लिए डोल और रस्सी लेकर चल दिया। इसके दूसरे ही दिन कस्बे में एक धनी ठाकुर के घर चोरी हो गई। उस रात को भोंदू अपने डेरे पर न था। बंटी ने चौकीदार से कहा, वो जंगल से नहीं लौटा। प्रातःकाल भोंदू आ पहुँचा। उसकी कमर में रुपयों की एक थैली थी। कुछ सोने के गहने भी थे। बंटी ने तुरंत गहनों को ले जाकर एक वृक्ष की जड़ में गाड़ दिया। रुपयों की क्या पहचान हो सकती थी? भोंदू ने पूछा, अगर कोई पूछे इतने सारे रुपए कहाँ मिले तो क्या कहोगी? बंटी ने आँखें नचाकर कहा, कह दूँगी, क्यों बताऊँ? दुनिया कमाती है तो किसी को हिसाब देने जाती है। हम ही क्यों अपना हिसाब दे? भोंदू ने संदिग्ध भाव से गर्दन हिलाकर कहा, ये कहने से गला न छूटेगा बंटी। तू कह देना, मैं तीन चार मास से दो दो चार चार रुपए महीने जमा करती आई हूँ। हमारा खर्च ही कौन बड़ा लंबा है। दोनों ने मिलकर बहुत से जवाब सोच निकाले। जड़ी बूटियाँ बेचते हैं एक एक जड़ी के लिए मुट्ठी मुट्ठी भर रुपए मिल जाते हैं। खस, सांडे, जानवरों की खालें, नख और चर्बी सभी बेचते हैं। इस ओर से निश्चिंत होकर दोनों बाज़ार चले। बंटी ने अपने लिए तरह तरह के कपड़े, चूड़ियाँ, टिकुलियाँ, बूंदे, सिंदूर, पान, तमाकू, तेल और मिठाई ली। फिर दोनों जने शराब की दुकान गए, खूब शराब पी। फिर दो बोतल शराब रात के लिए लेकर दोनों घूमते घामते, गाते बजाते घड़ी रात गए डेरे पर लौटे। बंटी के पांव आज ज़मीन पर न पड़ते थे। आते ही बंठन कर पड़ोसियों को अपनी छवि दिखाने लगी। जब वो लौटकर अपने घर आई और भोजन पकाने लगी तो पड़ोसियों ने टिप्पणियाँ करना शुरू की। कहीं गहरा हाथ मारा है, बड़ा धर्मात्मा बना फिरता था। बगला भगत है, बंटी तो आज जैसे हवा में उड़ रही है।
आज भोंदुआ की कितनी खातिर हो रही है, नहीं कभी एक लुटिया पानी देने भी न उठती थी। रात को भोंदू को देवी की याद आई। आज तक कभी उसने देवी की बेदी पर बकरे का बलिदान न किया था। पुलिस को मिलाने में ज़्यादा खर्च था। कुछ आत्मसम्मान भी खोना पड़ता। देवी जी केवल एक बकरे में राज़ी हो जाती हैं। हाँ, उससे एक गलती ज़रूर हुई थी। उसकी बिरादरी के और लोग साधारणतः कार्य सिद्धि के पहले ही बलिदान दिया करते थे। भोंदू ने ये खतरा न लिया। जब तक माल हाथ न आ जाए, उसके भरोसे पर देवी देवताओं को खिलाना उसकी व्यावसायिक बुद्धि को न जचा। औरों से अपने कृत्य को गुप्त रखना भी चाहता था, इसलिए किसी को सूचना भी न दी। यहाँ तक कि बंटी से भी न कहा। बंटी तो भोजन बना रही थी, वो बकरे की तलाश में घर से निकल पड़ा। बंटी ने पूछा, अब भोजन करने के जून कहाँ चले? अभी आता हूँ। मत जाओ, मुझे डर लगता है। भोंदू स्नेह के नवीन प्रकाश से खिलकर बोला, मुझे देर न लगेगी, तू ये गणासा अपने पास रख ले। उसने गणासा निकालकर बंटी के पास दिया और निकला। बकरे की समस्या बेढब थी, रात को बकरा कहाँ से लाता? इस समस्या को भी उसने नए ढंग से हल किया। पास की बस्ती में एक गड़ेरिए के पास कई बकरे पले थे। उसने सोचा वहीं से एक बकरा उठा लाऊं। देवी जी को अपने बलिदान से मतलब है, या इससे कि बकरा कैसे आया और कहाँ से आया। मगर बस्ती के समीप पहुँचा ही था कि पुलिस के चार चौकीदारों ने उसे गिरफ़्तार कर लिया और मुश्के बांधकर थाने ले चले। बंटी भोजन पकाकर अपना बनाव सिंगार करने लगी। आज उसे अपना जीवन सफल जान पड़ता था। आनंद से खिली जाती थी। आज जीवन में पहली बार उसके सिर में सुगंधित तेल पड़ा। आईना उसके पास एक पुराना अंधा सा पड़ा हुआ था। आज वो नया आईना लाई थी। उसके सामने बैठकर उसने अपने केश संवारे, मुँह पर उबटन मला, साबुन लाना भूल गई थी। साहब लोग साबुन लगाने ही से तो इतने गोरे हो जाते हैं। साबुन होता तो उसका रंग कुछ तो निखर जाता। कल वो अवश्य साबुन की कई बट्टियाँ लाएगी और रोज लगाएगी। केश गूंथ कर उसने माथे पर अलसी का लुआब लगाया, जिसमें बाल न बिखरने पाए। फिर पान लगाए। चूना ज़्यादा हो गया था। गलफड़ों में छाले पड़ गए। लेकिन उसने समझा, शायद पान खाने का यही मज़ा है। आखिर कड़वी मिर्च भी तो लोग मज़े से खाते हैं। गुलाबी साड़ी पहन और फूलों का गजरा गले में डालकर उसने आईने में अपनी सूरत देखी तो उसके आबनूसी रंग पर लाली दौड़ गई। आप ही आप लज्जा से उसकी आँखें झुक गई। दरिद्रता की आग से नारित्व भी भस्म हो जाता है। नारित्व की लज्जा का क्या ज़िक्र। मैले कुचैले कपड़े पहनकर लजाना ऐसा ही है जैसे कोई चबेने में सुगंध लगाकर खाए।
इस तरह सचकर बंटी भोंदू की राह देखने लगी। अब तक भी वो न आया तो उसका जी झुंझलाने लगा। रोज तो साँझ ही से द्वार पर पड़ रहते थे, आज न जाने कहाँ जाकर बैठ रहे। शिकारी अपनी बंदूक भर लेने के बाद इसके सिवा और क्या चाहता है कि शिकार सामने आए। बंटी के सूखे हृदय में आज पानी पड़ते ही उसका नारित्व अंकुरित हो गया। झुंझलाहट के साथ उसे चिंता भी होने लगी। उसने बाहर निकलकर कई बार पुकारा। उसके कंठ स्वर में इतना अनुराग कभी न था। उसे कई बार भान हुआ कि भौंदू आ रहा है। वो हर बार सिरकी के अंदर दौड़ आई और आईने में सूरत देखी कि कुछ बिगड़ न गया हो। ऐसी धड़कन, ऐसी उलझन उसकी अनुभूति से बाहर थी। बंटी सारी रात भौंदू के इंतज़ार में उद्विग्न रही। ज्यों ज्यों रात बीतती थी, उसकी शंका तीव्र होती जाती थी। आज ही उसके वास्तविक जीवन का आरंभ हुआ था और आज ही ये हाल। प्रातःकाल वो उठी तो अभी कुछ अंधेरा ही था। इस रत जगह से उसका चित्त खिन्न और सारी देह अलसाई हुई थी। रह रहकर भीतर से एक लहर भी उठती थी। आँखें भर भर आती थी। सहसा किसी ने कहा, अरे बंटी, भोंदू रात पकड़ा गया। बंटी थाने पहुँची तो पसीने में तर थी और दम फूल रहा था। उसे भोंदू पर दया न थी, क्रोध आ रहा था। सारा जमाना यही काम करता है और चैन की बंसी बजाता है। इन्होंने कहते कहते हाथ भी लगाया तो चूक गए। नहीं सहूर था तो साफ़ कह देते, मुझसे ये काम न होगा। मैं ये थोड़े ही कहती थी कि आग में फांद पड़ू। उसे देखते ही थानेदार ने धौस जमाई। यही तो है भौंदुआ की औरत, इसे भी पकड़ लो। बंटी ने हेकड़ी जताई। हाँ हाँ पकड़ लो, या किसी से नहीं डरते। जब कोई काम ही नहीं करते तो डरें क्यों? अफसर और मातहत सभी की अनुरक्त आँखें बंटी की ओर उठने लगीं। भौंदू की तरफ़ से लोगों के दिल कुछ नर्म हो गए। उसे धूप से छाया में बैठा दिया गया। उसके दोनों हाथ पीछे बंधे हुए थे और धूल धूसरित काली देह पर भी जूतों और कोड़ों के रक्तमय मार साफ़ नज़र आ रहे थे। उसने एक बार बंटी की ओर देखा, मानो कह रहा था, देखना कहीं लोगों के धोखे में ना आ जाना। थानेदार ने डांट बताई, जरा इसकी दीदा दिलेरी देखो, जैसे देवी ही तो है, मगर इस फेर में न रहना। यहाँ तुम लोगों की नस नस पहचानता हूँ, इतने कोड़े लगवाऊँगा कि चमड़ी उड़ जाएगी। नहीं, सीधे से कबूल दो, सारा माल लौटा दो, इसी में खैरियत है। भौंदू ने बैठे बैठे कहा, क्या कबूल दे, जो देश को लूटते हैं, उनसे तो कोई नहीं बोलता। जो बेचारे अपनी गाढ़ी कमाई की रोटी खाते हैं, उनका गला काटने को पुलिस भी तैयार रहती है। हमारे पास किसी की नज़र भेंट देने के लिए पैसे नहीं है। थानेदार ने कठोर स्वर से कहा, हाँ हाँ जो कुछ कोर कसर रह गई हो वो पूरी कर दे, किरकिरी ना होने पाए। मगर इन बैठकबाजियों से बच नहीं सकते। अगर इकबाल न किया तो तीन साल को जाओगे। मेरा क्या बिगड़ता है? अरे छोटे सिंह, जरा लाल मिर्च की धूनी तो दो इसे। कोठरी बंद करके पसेरी भर मिर्चें सुलगा दो। अभी माल बरामद हुआ जाता है।
भोंदू ने उसी ढिठाई से कहा, दरोगा जी, बोटी बोटी काट डालो, लेकिन कुछ हाथ न लगेगा। तुमने मुझे रात भर पिटवाया है, मेरी एक एक हड्डी चूर चूर हो गई है। कोई दूसरा होता तो अब तक सिधार गया होता। क्या तुम समझते हो, आदमी को रुपए पैसे जान से भी प्यारे होते हैं? जान ही के लिए तो आदमी सब तरह के कुकर्म करता है। धूनी सुलगा कर भी देख लो। दरोगा जी को अब विश्वास आया कि इस फौलाद को झुकाना मुश्किल है। भोंदू की मुखाकृति से शहीदों का सा आत्मसमर्पण झलक रहा था। यद्यपि उनके हुक्म की तामील होने लगी। दो कांस्टेबलों ने भोंदू को एक कोठरी में बंद कर दिया। दो आदमी मिर्चें लाने दौड़े, लेकिन दरोगा की युद्ध नीति बदल गई थी। बंटी का हृदय शोभ से फटा जाता था। वो जानती थी चोरी करके इकबाल कर लेना कंजर जाति की नीति में महान लज्जा की बात है। लेकिन क्या ये सचमुच मिर्च की धूली सुलगा देंगे? इतना कठोर है इनका हृदय। सालन बघारने में कभी मिर्च जल जाती है तो छींकों और खांसियों के मारे दम निकलने लगता है। जब नाक के पास धूनी सुलगाई जाएगी तब तो प्राण ही निकल जाएँगे। उसने जान पर खेल कर कहा, दरोगा जी, तुम समझते होगे कि इन गरीबों की पीठ पर कोई नहीं है, लेकिन मैं कह देती हूँ, हाकिम से रत्ती रत्ती हाल कह दूँगी। भला चाहते हो तो उसे छोड़ दो, नहीं तो इसका फल बुरा होगा। थानेदार ने मुस्कुराकर कहा, तुझे क्या, वो मर जाएगा किसी और के नीचे बैठ जाना। जो कुछ जमा जथा लाया होगा, वो तो तेरे ही हाथ में होगी। क्यों नहीं इकबाल करके उसे छुड़ा लेती? मैं वादा करता हूँ मुकदमा ना चलाऊँगा, सब माल लौटा दे। तूने ही उसे मंत्र दिया होगा। गुलाबी साड़ी और पान और खुशबूदार तेल के लिए तू ही ललच रही होगी। उसकी इतनी सांसत हो रही है और तू खड़ी देख रही है। शायद बंटी की अंतरात्मा को ये विश्वास न था कि ये लोग इतने अमानुषीय अत्याचार कर सकते हैं। लेकिन जब सचमुच धूनी सुलगा दी गई, मिर्च की तीखी जहरीली झार फैली और भोंदू के खांसने की आवाजें कानों में आईं तो उसकी आत्मा कातर हो उठी। उसका वो दुस्साह झूठे रंग की भांति उड़ गया। उसने दरोगा जी के पांव पकड़ लिए और दीन भाव से बोली, मालिक मुझ पर दया करो, मैं सब कुछ दे दूँगी। धूनी उसी वक्त हटा ली गई। भोंदू ने सशंक होकर पूछा, धूनी क्यों हटाते हो? एक चौकीदार ने कहा, तेरी औरत ने इकबाल कर लिया। भोंदू की नाक आंख मुंह से पानी जारी था, सिर चक्कर खा रहा था, गले की आवाज बंद सी हो गई थी, पर वो वाक्य सुनते ही वो सचेत हो गया। उसकी दोनों मुट्ठियां बंध गईं। बोला, क्या कहा? कहा क्या? चोरी खुल गई। दरोगा जी माल बरामद करने गए हुए। पहले ही इकबाल कर लिया होता तो क्यों इतनी सांसत होती? भोंदू ने गरज कर कहा, वो झूठ बोलती है। वहां माल बरामद हो गया, तुम अभी अपनी ही गा रहे हो।
परंपरा की मर्यादा की अपने हाथों भंग होने की लज्जा से भोंदू का मस्तक झुक गया। इस घोर अपमान के बाद उसे अपना जीवन दया और घृणा और तिरस्कार इन सभी दशाओं से निखित जान पड़ता था। वो अपने समाज में पतित हो गया था। सहसा बंटी आकर खड़ी हो गई और कुछ कहना ही चाहती थी कि भोंदू की रौद्र मुद्रा देखकर उसकी जबान बंद हो गई। उसे देखते ही भोंदू की आहत मर्यादा किसी आहत सर्प की भांति तड़प उठी। उसने बंटी को अंगारों सी तपती हुई लाल आँखों से देखा। उन आँखों में हिंसा की आग जल रही थी। बंटी सिर से पांव तक कांप उठी। वो उल्टे पांव वहां से भागी। किसी देवता के अग्निबाण के समान वो दोनों अंगारों की सी आंखें उसके हृदय में चुभने लगी। थाने से निकलकर बंटी ने सोचा, अब कहाँ जाऊं? भौंदू उसके साथ होता तो वो पड़ोसियों के तिरस्कार को सह लेती। इस दशा में उसके लिए अपने घर जाना असंभव था। वो दोनों अंगारे की सी आंखें उसके हृदय में चुभी जाती थी, लेकिन कल की सौभाग्य विभूतियों का मोह उसे डेरे की ओर खींचने लगा। शराब की बोतल अब भी भरी धरी थी। फुलौड़ियां छीके पर हाड़ी में धरी थी। वो तीव्र लालसा जो मृत्यु को सम्मुख देखकर भी संसार के भोग्य पदार्थों की ओर मन को चलायमान कर देती है, उसे खींचकर डेरे की ओर ले चली। दोपहर हो गया था। वो पड़ाव पर पहुंची तो सन्नाटा छाया हुआ था। अभी कुछ देर पहले जो स्थान जीवन का क्रीड़ा क्षेत्र बना हुआ था, बिल्कुल निर्जन हो गया था। ये बिरादरी वालों के तिरस्कार का सबसे भयंकर रूप था। सभी ने उसे त्याज्य समझ लिया। केवल उसकी सिर की उस निर्जनता में रोती हुई खड़ी थी। बंटी ने उसके अंदर पांव रखे तो उसके मन की कुछ वही दशा हुई जो अकेला घर देखकर किसी चोर की होती है। कौन कौन सी चीज समेटे। उस कुटी में उसने रो रो कर पांच वर्ष काटे थे, पर आज उसे उससे वही ममता हो रही थी जो किसी माता को अपने दुर्गुणी पुत्र को देखकर होती है, जो बरसों के बाद परदेश से लौटा हो। हवा से कुछ चीजें इधर की उधर हो गई थी। उसने तुरंत उसे संभाल कर रखा। फुलौड़ियों की हाड़ी छीके पर कुछ टेढ़ी हो गई थी। शायद उस पर बिल्ली झपटी थी। उसने जल्दी से हाड़ी उतार कर देखी। फुलौड़ियां अछूती थी। पान पर जो गीला कपड़ा लपेटा था वो सूख गया था। उसने तुरंत कपड़ा तर कर दिया। किसी पांव की आहट पाकर उसका कलेजा धक से हो गया। भौंदू आ रहा है। उसकी वो दोनों अंगारी सी आंखें, उसके रोए खड़े हो गए। भौंदू के क्रोध का उसे दो एक बार अनुभव हो चुका था, लेकिन उसने दिल को मजबूत किया। क्यों मारेगा? कुछ कहेगा, कुछ पूछेगा, कुछ सवाल जवाब करेगा कि यूं ही गणासा चला देगा। उसने उसके साथ कोई बुराई नहीं की, आफत से उसकी जान बचाई। मर जा जान से प्यारी नहीं होती, भौंदू को होगी उसे नहीं है। क्या इतनी सी बात के लिए वो उसकी जान ले लेगा?
उसने सिरकी के द्वार से झांका। भौंदू न था, केवल उसका गधा चला आ रहा था। बंटी आज उस अभागे से गधे को देखकर ऐसी प्रसन्न हुई, मानो अपना भाई नहर से बतासों की पोटली लिए थका मांदा चला आता हो। उसने जाकर उसकी गर्दन सहलाई और उसके थूथन को अपने मुंह से लगा लिया। वो उसे फूटी आंखों न भाता था, पर आज उससे उसे कितनी आत्मीयता हो गई थी। वो दोनों अंगारी सी आंखें उसे घूर रही थीं। वो सिहर उठी। उसने फिर सोचा, क्या किसी तरह न छोड़ेगा? वो रोती हुई उसके पैरों पर गिर पड़ेगी, क्या तब भी न छोड़ेगा? इन आंखों की वो कितनी सराहना किया करता था। इनमें आंसू बहते देखकर भी उसे दया न आएगी। बंटी ने चुक्कड़ में शराब उड़ेल कर पी ली और छींके से फुलौड़ियां उतार कर खाईं। जब उसे मरना ही है तो साध क्यों रह जाए? वो दोनों अंगारी सी आंखें उसके सामने चमक रही थीं। उसने दूसरा चुक्कड़ भरा और पी गई। जहरीला ठर्रा, जिसे दोपहर की गर्मी ने और भी घातक बना दिया था, देखते देखते उसके मस्तिष्क को खौलाने लगा। बोतल आधी हो गई थी। उसने सोचा, भौंदू कहेगा, तूने इतनी दारू क्यों पी? तो वो क्या कहेगी? कह देगी, हां पी, क्यों ना पिए, इसी के लिए तो ये सब कुछ हुआ। वो एक बूंद भी न छोड़ेगी, जो होना हो हो। भौंदू उसे मार नहीं सकता। इतना निर्दय नहीं है, इतना कायर नहीं है। उसने फिर चुक्कड़ भरा और पी गई। पांच वर्ष के वैवाहिक जीवन की अतीत स्मृतियां उसकी आंखों के सामने खिंच गईं। सैकड़ों ही बार दोनों में गृह युद्ध हुए थे। आज बंटी को हर बार अपनी ही ज्यादती मालूम हो रही थी। बेचारा जो कुछ कमाता है उसी के हाथों पर रख देता है। अपने लिए कभी एक पैसे की तंबाकू भी लेता है तो पैसा उसी से मांगता है। भोर से सांझ तक वन वन फिरा ही तो करता है। जो काम उससे नहीं होता वो कैसे करे? एकाएक एक कांस्टेबल ने आकर कहा, अरे बंटी कहाँ है? चल देख, भोंदुआ का हाल बेहाल हो रहा है। अभी तक तो चुपचाप बैठा था, फिर न जाने क्या जी में आया कि एक पत्थर पर अपना सिर पटक दिया। लहू बह रहा है। अगर हम लोग दौड़कर पकड़ न लें तो जान ही दे दी थी। एक महीना बीत गया था। संध्या का समय था। काली काली घटाएं छाई थीं और मूसलाधार वर्षा हो रही थी। भौंदू की सिरकी अब भी निर्जन स्थान पर खड़ी थी। भौंदू खटोली पर पड़ा हुआ था। उसका चेहरा पीला पड़ गया था और देह जैसे सूख गई थी। वो सशंक आंखों से वर्षा की ओर देखता है, चाहता है उठकर बाहर देखूं, पर उठा नहीं जाता। बंटी सिर पर घास का एक बोझ लिए पानी में लथपथ आती दिखाई दी। वही गुलाबी साड़ी है, पर तार तार, पर उसका चेहरा प्रसन्न है। विषाद और ग्लानि के बदले आंखों में अनुराग टपक रहा है। गति में वो चपलता, अंगों में वो सजीवता है जो चित्त की शांति का चिन्ह है। भौंदू ने क्षीण स्वर में कहा, तू इतना भीग रही है, कहीं बीमार पड़ गई तो कोई एक घूंट पानी देने वाला भी न रहेगा।
मैं कहता हूँ तो क्यों इतना मरती है? दो गट्ठे तो बेच चुकी, तीसरा गट्ठा लाने का काम क्या था? ये हाड़ी में क्या लाई है? बंटी ने हाड़ी को छिपाते हुए कहा, कुछ तो नहीं है, कैसी हाड़ी? भौंदू ज़ोर लगाकर खटोली से उठा, अंचल के नीचे छिपी हुई हाड़ी खोल दी और उसके भीतर नज़र डालकर बोला, अभी लौटा नहीं, मैं हाड़ी फोड़ दूँगा। बंटी ने धोती से पानी निचोड़ते हुए कहा, जरा आईने में सूरत देखो, घी दूध कुछ ना मिलेगा तो कैसे उठोगे? कि सदा खाट पर सोने का ही विचार है। भोंदू ने खटोली पर लेटते हुए कहा, अपने लिए एक साड़ी नहीं लाई, कितना कह के हार गया। मेरे लिए घी और दूध सब चाहिए, मैं घी न खाऊँगा। बंटी ने मुस्कुराकर कहा, इसीलिए तो घी खिलाती हूँ कि तुम जल्दी से काम धंधा करने लगो और मेरे लिए साड़ी लाओ। भोंदू ने भी मुस्कुराकर कहा तो आज जाकर कहीं सेंध मारूं? बंटी ने उसके गाल पर एक ठोकर देकर कहा, पहले मेरा गला काट देना, तब जाना। अभी आप सुन रहे थे Munshi Premchand के लिखे कथा संग्रह, मानसरोवर चार की कहानी, Prem Ka Uday, मेरी यानी Sameer Goswami की आवाज़ में।